वीडियो में सिल्वर का एनालिसिस करेंगे कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में क्या मूवमेंट देखने को मिलेगा। आज के लाइव ट्रेडिंग सेशन में हज़ार पॉइंट की जबरदस्त बाइंग और अभी छिहत्तर हज़ार छः सौ के आसपास ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। काफ़ी वीडियो में मैंने ऑलरेडी सिल्वर के ऊपर एनालिसिस किया और बता चुका हूँ कि छिहत्तर हज़ार बिल्कुल आपको टारगेट अचीव होते हुए देखने को मिलेगा। ये लेवल्स मैंने ऑलरेडी लगभग लगभग सत्तर हज़ार के आसपास जब ट्रेड कर रहा था तब बोला था, आपने विजिट नहीं किया तो पुराने वीडियो आप जरूर चेकआउट करिए। आने वाले दिनों में अगेन सिल्वर में क्या बाय साइड मूवमेंट रहने वाली है, जो सेल करके बैठे उनको क्या करके चलना चाहिए, जो फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं वो कहाँ पे बाय कर सकते हैं, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो के अंदर टेक्निकल बेस के ऊपर बताने की कोशिश करूंगा। रही बात फर्स्ट टाइम विजिट करिए, कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब करने की, और डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis, एकदम फ्री, कोई भी चार्जेस नहीं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आ, बात करेंगे, ऐसा नहीं कि यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे मैं इंट्राडे लेवल्स भी प्रोवाइड कराता हूँ, ऐसा है साथ साथ मैं होल्डिंग बेस्ड लेवल्स और कोई भी अपडेट आता है वो भी मैं वहाँ पे डिस्कस करता हूँ। और साथ साथ आप डॉलर में ट्रेड करना चाहते हो, एमसीएक्स मार्केट का जितने भी कमोडिटीज है वो डॉलर में ट्रेड करना चाहते हो twenty four hours without expiry, तो वो भी ट्रेड कर सकते हो। लिंक मैं टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी यहाँ पे आने वाले दिनों में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है, सबसे पहले मैं टॉप की बात करूंगा। इस साल का जो टॉप निकल के आ रहा है वो अठहत्तर हज़ार पाँच सौ के आसपास निकल के आ रहा है और इस साल के डाउन साइड की बात करूंगा तो लगभग लगभग सिक्सटी नाइन के आसपास निकल के आ रहा है। ये जो रेंज है वो आपको पता होना चाहिए, दो हज़ार तेईस से लेकर दो हज़ार चौबीस के बीच में इसी रेंज के अंदर सिल्वर ट्रेड होते हुए देखने को मिला और अभी भी मिल रहा है। अभी भी इसने अठहत्तर के रेंज को ब्रेकआउट नहीं किया। अभी इस रेंज को देखोगे तो अठहत्तर का जो रेंज है यहाँ पे एक बार, फिर यहाँ से दो बार, यहाँ पे तीन, उसके बाद यहाँ पे चार और यहाँ पे फाइव टाइम्स ऐसे देखने को मिला जहाँ पे इसने इसको रेंज को ब्रेकआउट नहीं किया, बिल्कुल रेंज को एक रिस्पेक्ट किया और रिस्पेक्ट करने के बाद वहाँ से हमेशा एक सेल ही देखने को मिल चुका है। तो आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए, अभी यहाँ पे बात करूंगा तो सबसे अभी लेटेस्ट सपोर्ट की बात करेंगे तो लगभग लगभग चौहत्तर हज़ार के आसपास निकल के आ रहा है। तो कोई यहाँ पे फ्रेश सेल की पोजीशन बनाना चाहते हैं वो कहाँ पे बना सकते हैं, तो जब तक ये चौहत्तर के नीचे ट्रेड नहीं करता तब तक आपको सेल की पोजीशन बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए, आपको buy on D P strategy use करना चाहिए। ध्यान में रखिए अठहत्तर का रेंज बहुत ही क्रूशियल एक रेजिस्टेंस है। जिस दिन भी ये रेंज ब्रेकआउट करेगा, डेली कैंडल के बेस के ऊपर अठहत्तर के ऊपर क्लोजिंग देता है, नेक्स्ट डे में उसके ऊपर सस्टेन करता है, तो कम से कम आपको नब्बे हज़ार तक भी सिल्वर जाते हुए देखने को मिलेगा। जिस तरीके से यहाँ पे मुझे बाइंग देखने को मिल रही है, किसी भी टाइम पे ब्रेकआउट आ सकता है। अभी जिस तरीके से सिनेरियो देखने को मिल रहा है तो इस लेवल के आसपास इजीली जाएगा, अठहत्तर हज़ार के आसपास हो सके प्रॉफिट बुकिंग आएगा, कुछ दिन तक इस रेंज के अंदर ट्रेड करेगा, फिर ब्रेकआउट करेगा। ऐसे शार्प ऐसे ब्रेकआउट नहीं करेगा, इस तरीके से एकदम शार्प ब्रेकआउट करेगा तो मेरे हिसाब से सेलर भी एंट्री करेंगे और वो आपके लिए स्टॉप लॉस बन सकता है, खास करके बायर्स के लिए। तो संभाल के अभी ट्रेड लेना है, जो भी यहाँ पे ट्रेड लेते हो थोड़ा सा अपडेट रखिए। मैं टेलीग्राम चैनल पे अपडेट भेजता रहता हूँ कि यहाँ से फर्स्ट ब्रेकआउट है कि एक्चुअली रियल ब्रेकआउट हो गया, ये पूरा का पूरा एनालिसिस मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर करता हूँ। बात करेंगे अभी जो बाय करके बैठे हुए हैं उनको कंटिन्यू पोजीशन होल्ड करना चाहिए with the target of seventy eight. आपको ये टारगेट अचीव होते हुए देखने को मिलेगा।
जब तक ये चौहत्तर के ऊपर ट्रेड कर रहा है मेरे हिसाब से बाय ऑन डिप कर लीजिए। मैं हमेशा बोला हूँ कि सिल्वर में बाय करके चलना चाहिए और सिल्वर में बाय करने का सिर्फ सब, सबसे बेस्ट तरीका मैंने ऑलरेडी बताया कि हर हज़ार पॉइंट की गिरावट पे बाय करते जाइए, हर हज़ार पॉइंट की गिरावट पे बाय करते जाइए और हज़ार पॉइंट ऊपर जाता है तो एग्जिट करते जाइए। इस तरीके से आप बाय सेल भी करते हो तो सिल्वर में बहुत अच्छा आप मुनाफा निकाल सकते हो। बिल्कुल सिंपल स्ट्रैटेजी है, कोई भी ज़्यादा हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है और ये स्ट्रैटेजी हमेशा काम करती है। जब तक ये अठहत्तर से लेके उनसठ के रेंज मतलब ओनली दस हज़ार पॉइंट के बीच में जब तक ये ट्रेड करेगा तब तक ये स्ट्रेटजी बिल्कुल प्रॉफिटेबल आपको ट्रेड मिलना ही मिलना है। अभी बात करेंगे सेलर्स के लिए जो बहुत ज़्यादा सेल करके बैठे हुए उनको लॉस हो रहा है, तो कम से कम एक अठहत्तर के रेंज में एक सेल की पोजीशन ऐड कर सकते हो। वहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आएगा, दो तीन हज़ार पॉइंट की एक प्रॉफिट बुकिंग मिलता है तो वहाँ पे एक पोजीशन एग्जिट कर सकते हो। आने वाले दिनों में अगेन ये अपसाइड जाएगा, लेकिन अठहत्तर के रेंज के आसपास एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अभी यहाँ पे डॉलर इंडेक्स का भी मैं एनालिसिस करूंगा क्योंकि डॉलर इंडेक्स में भी काफ़ी लोग ट्रेड करते हैं और बिल्कुल यहाँ पे भी देखोगे तो बिल्कुल पच्चीस पॉइंट पाँच ज़ीरो से लेके पच्चीस पॉइंट छह ज़ीरो के रेंज में अभी ट्रेड हो रहा है। लगभग लगभग छब्बीस का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, उसके पास हो सके प्रॉफिट बुकिंग मिल जाए तो वहाँ पे एक सेल की पोजीशन ऐड कर सकते हो, लेकिन थोड़ा संभाल के ट्रेड लीजिए खास करके, क्योंकि यहाँ पे एक दो, यहाँ पे तीन चार पाँच छः सात सेवन टाइम ऐसे देखने को मिल चुका है जब ये पच्चीस से लेके पच्चीस पॉइंट फाइव जीरो के रेंज में ट्रेड किया। अभी ये ब्रेकआउट करेगा नहीं करेगा ये किसी को नहीं पता, लेकिन ये ब्रेकआउट करता है तो कम से कम अट्ठाईस डॉलर तक भी आपको अपसाइड जाते हुए देखने को मिलेगा। अभी सेलर्स ने क्या करके चलना चाहिए, सेलर्स ने ध्यान में रखिए चौबीस पॉइंट चार जीरो के नीचे जब तक ये ट्रेड नहीं करता तब तक आप सेल की पोजीशन ऐड मत करिए। बिल्कुल बाय साइड है, प्रॉफिट बुकिंग आने दीजिए, ट्रेंड चेंज होने दीजिए, तब वहाँ पे आप सेल की पोजीशन प्रेफर करिए। अभी आपके पास ऑलरेडी सेल की पोजीशन है तो वेट एंड वॉच कर लीजिए, एम टी ओ मार्जिन पे कर लीजिए, हैवी क्वांटिटी लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब तक ट्रेंड रिवर्सल नहीं आता तब तक आपको सेल की पोजीशन अभी ऐड नहीं करना चाहिए, जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। बाय साइड यहाँ पे थोड़ी सी आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो, एक रेंज है, एक रेजिस्टेंस जोन बनता है, जब मार्केट रेजिस्टेंस के पास होता है तो प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, ब्रेकआउट करेगा तब अगेन ट्रेड ले सकते हो। तो मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।